हलो दोस्तों देखिए आज हम ये डोरेंगिंग का डिजैन लेके आए हैं डिजैन कैसा लग रहा कॉमेंट करके बताईएगा पसंद आये लाइक एंशेयर कीजिएगा ये डिजैन कैसा लग रहा जरूर बताईएगा देखिए हमने ये दो रंगों में बनाया हुआ है बीच बीच में मोती लगाएए हैं तो डिजैन कैसा है जरूर बताईएगा तो चलिए आप बना लेते हैं बनाने के लिए हम चूड़े लेंगे अपने साइस की साब से हम लो ले सकते हैं चूड़िया और उसके बास से हम यह हम धागा लेके आ इस्से न लगा के अ मत राइंगी निया पहले पंड लेंगे इसमें बहुत सारा बना लिया है अब हम इसे तो इसे हम ज्याइंट करेंगे तो ऐसे लेके यह सीधा साइट से लेके ऐसे हम इसे पलट के ऐसे रख लेंगे तो एक साथ और हम सेम कलर ऐसे धाय को सुई में लगा लिए हैं और यहां नौट लगा लिए हैं और लेके हम इसे जेंट करेंगी एक ल weld एक ये जेंट करेंगी और उसके पास से ये मीटिल में हम लेके यहाँ पर एफ से निकालेंगी और यहाँ पर अपने साइज één योग मोती लगा सकते हैं तो यहाँ पर हम छोटा व्लोग मोती ले रहा है ऐसे इसमें लगा लेंगे देखे मिडिल में दुन्हों ज्वाइंट किये वहाँ पर अब उसके बाद इसे बैक सर करके हम बांद लेंगे और इसे कट करके हम निकाल लेंगे तो ऐसे ही लाइन से हम ऐसे ज्रेंट करेंगे एक लाइन में हम ऐसे फाइल रखते हैं और उसके बाद से हम ऐसे रखेंगे फूर रखेंगे फिर त्री टू ऐसे करेंगे और जहां यह ज्रेंट करेंगे दिखे इधर नीचे यह दोनों से ज्रेंट होगा इधर इधर और ऐसे line में joint होगा और ऐसे दोनों side joint होगा तो इस पे बीच बीच में मोती लगाएंगे तो हम और ये ऐसे एक तक ऐसे joint कर ले रहे हैं फिर आगे करे जन दिखा रहे हैं तो देखिए हमने ऐसे बना लिया पुरा 5, 4, 3, 2, 1 एक तक पुरा बनाएं हम ऐसे एक line में पुरा ये एक side का हमारे बनाने में 15 लगा है पुरा 15 निस में लगा है हम दोनों side के लिए ऐसे बना लिए हैं 2 बना लिए हैं ऐसा joint करके अब इसके बाद से हम तुरन पट्टी बनाएंगे तो तुरन पट्टी बनाने के लिए हम पहले ऐसे नोट लगाएंगे नोट लगाके एक, दो, तीन, चार, पास, छै, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा फिफ्टीन हम ऐसे बना लेंगे पंदरा चेन कर लेंगे, फंदे लेंगे और इधर से हम देखिए, एक, दो, तीसरी वाले हम ऐसे ले जाके बनाएंगे, डबल क्रोश्या, यहाँ पर ते, ऐसे तो ये तीन छोड़े हैं चेन जो हो, और एके लेके, दो हो गया वैसे ही, और भी आगे ऐसे, डबल क्रोश्या हम बनाएंगे पुरा तो तीन हुआ चार पांच छै ऐसे हम यहाँ तक बना ले रहें तो देखिए, यहाँ से यहाँ तक हम पुरा थर्टिन डबल क्रोश्या, यानि तेरा डबल क्रोश्या बना लिए हैं अब यहाँ पर फिर हम एक, दो, तीन, त्री चीन करेंगे बैक साइट घूम जाएंगे एक यह चीन बना लिए उसके बाद से हम यहाँ पर बना लिए अब इसके बगल में यहाँ पर बनाएंगे तो एक, एक, दो हुआ फिर उसके बगल में तीन, फिर उसके बगल में चार फिर उसके नेक्ट वाले में बनाएंगे हर एक नेक्ट में लाइन से ऐसे पांच देखिए फाइब बन गया लाइन से अब उसके बाद यहाँ पर एक, दो, तीन, थी चेन करेंगे फंदे लेंगे अब इसमें हम एक, दो, तीन छोड़के चौथे वाले पर फिर बनाएंगे हम डबल प्रोश्या एक, दो, तीन, चार, एक लाइस्ट पर बना देंगे पांच, फाइब बन गया, दूनों सेट फाइब फाइब हो गया बिच में तीन छोड़के थाटिन था, पुरा तेरा था, पांच बस दूनों सेट, तीन चेन कर लिए हैं और तीन डबल क्रोश्या छोड़ दी हैं उसके बाद एक, दो, तीन चेन फिर दूसरे साइट घुम जाएंगे फंदे लेंगे फिर पांच के उपर हम पांच बना लेंगे एक चेन बनाए हैं उसके बास एक, एक, दो, तीन, चार, पांच यहाँ पर फिर एक, दो, तीन, थी चेन बना लेंगे फिर स्थी चीजे बनाएंगे फिर ऐसे पांच पर पांच बना लेंगे और उसके बाद फिर तीन चेन करके खूंगे फिर बनाएंगे तो ऐसे ही अपने डोर के साइज की हिसाब से हम बना लेंगे तो देखिए हमने ऐसा बना लि लेंगें बनाये है तो और यह नाश्ट सेमर ब यहां से जो और sebenarnya सेल माझ ago आप तो तो यह जो नहीं है तो इह जहां कि वना तो है इसके कर लेंगे से इसके बराबर पर ग्लर गात रहें गे और है तो नहीं और यहां पर यहां पर यहां तक हम पाचो पर ऐसे चोड़ियों पर देखिए हमने यह ज्रेंट कर लिया इधर और यह दोनों सेट हमने यह ज्रेंट कर लिया है अब उसके बाद से हम यह मीडिल का है यहां पर जालर लगाएंगी हम आप चाहे तो फ्लार बना के भी लगा सकते हैं तो जालर बनाने के लिए हम रेट कलर ले रहें यहां पर ऐसे हम तीन उगलियों पैसे करेंगी आप चाहे तो और बड़ा बना सकते हैं फोर उगलियों पर करके ऐसे डाउन करें हम 15 डाउंड यहां पर कर रहे हैं कर लेंगे और सिम्धा गले के यहां मिडिल में हम उपर से बान देंगे यहां पर ऐसे बांद देंगे फिर धाय को इसे खीच के बराबर कर लेंगे और यहां पर ऐसे धागा लेके थोड़ा से बढ़ा लेके और ऐसे हम तिंचार राउंड ऐसे राउंड फिडा लेंगे और उसका से कट करके हम इसे बांद लेंगे सिम्धा के से ऐसे देखे ऐसे कर देंगे और उसके बाद से हम यहां से बराबर ऐसे कट कर लेंगे तो ऐसा हमने और भी बना लिया उसके बाद से पॉम पम बना लेते हैं पॉम पम बनाने के लिए हम दो उंगलियों पैसे राउंड फिराएंगे ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नो, दस, सिक, ग्यारा, बारा, तेरह, चौदह, पंदरह, सोलह, सत्रह, अठारह, उननेश, बीस, एकिस, बाइस, थेस, चौविस, पत्चिस, चब्विस, सत्ताईस, अठाईस, उनतिस, तीस हम ठटी राउंड ऐसे खर रहे हैं, आप लोग वर मुटा चाहिए, वर मुटा बना सकते हैं, आप लोग, इसे लेकि, और हम यहाँ पर, सिम धावा, इसे लेकि, थोड़ा से थागा पड़ा लेकि, कट कर लेंगी, इसे मिडिल में रखके, हम इसे बान देंगे, ऐसे, इसे हम मिडिल में ऐसे, बान लेंगे, गट, अब उसके बार फिर एक राउंड ऐसे करेंगे, फिर से बान लेंगे, एक दो राउंड करेंगे तो इसे खूलेगा नहीं, अच्छा से यह देगा, और इसमें नोट अच्छा से लगा देंगे, उसके बार इसे हम, साइड से, इसे चैटपट कट जाता है इसे साइट से कट लेंगे दोनों साइट कासे मिटें में इसे हम बरावर कर देंगे और उसके बाद हमने यह फिल से लिया और हमने यह सेम कलर दागा ले लिया है सुई में लगा लिया है अब इसमें हमें इसे मोती एक लगा लेंगे मोती लगाने के बाद से हम जो पंपं बनाए है वो लेंगे और ऐसे मिडिल में आप चाहें तो बीन मोती के भी बना सकते हैं और ऐसे लेके और कहीं से भी हम ऐसे मिडिल में ऐसे कर दियें यहाँ पर हम ट्रेंड करेंगे चाहें तो आप एक दो मोती लगा कैसे लंबा भी कर स लगते हैं थोड़ा है यासे करके हम और इसे हम बांध लेते हैं कि इसके बार कट कर लेंगे तो यह जो खाली खाली रहेगा वह थोड़ा हो जाएगा इसके लिए कि उसके बास से जो हमने यह बनाया लटकन यानि टसल आया उसके लिए भी स्हें कलर ईशी उलन लेंगे नौट लगा लिए हैं मिटिल से निकालेंगे और हम आपको दिखा दे हाएं हम ऐसे लगाएंगे और इसके मिटिल में भी लगाएंगे तो हम पहले यहां पर एक ऐसे लगा दे रहें है, ऐसे उपर से, ऐसे लेके, इसे कान देंगे, और ऐसे लेके हम इसमें, ऐसे नोट लगा के, कट कर लेंगे, तो देखिए, ऐसे यहां पर हो गया, से में से ही हम और भी लगाएंगे, यह समय हम, ऐसे पॉम्पम लगा लेंगे और ये किनारे पे ऐसे हम ये लगाएंगे पूरा हर एक चुडियों में तो हम और बना ले रफे दिखा रहे हैं तो देखिए हमने ये पूरा बना के त्यार कर लिया डिजाइन कैसा लग रहा? कॉमेंट करके बताईएगा पसंद आए लाइक और सेर किजिएगा ये डिजाइन कैसा है? जरूल बताईएगा प्लीज लाइक और सेर किजिएगा कॉमेंट किजिएगा थैंक यू